सो हेलो मेरे भाई लोग, welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. तो यार जैसे कि तुम सबने थंबनेल और टाइटल देखा, आज हम लोग बात करने वाले लोगिया डेविल फ्रूट के बारे में। one piece में हमें सबसे पहले Logia devil fruit lockdown arc में देखने को मिला था। हाँ तुम सही समझे, मैं स्मोकर की बात कर रहा हूँ। भाई जब स्मोकर आया था ना, हर बंदा यही सोच रहा था इसको लूफी कैसे हराएगा, because इसको टच करना तो बहुत ज्यादा मुश्किल था, मारना तो दूर का बात है। हाँ वो बात अलग है, टाइम स्किप के बाद हर कोई इसे ढोल की तरह बजाना शुरू कर दिया और एक से एक कैरेक्टर आते गए और एक से एक कैरेक्टर इसको कुत्ते की तरह धोते गए। बट टाइम स्किप से पहले इसने लूफी के खिलाफ डोमिनेट ही किया। ये जब भी लूफी को पकड़ने ही वाला होता है, कोई ना कोई आकर के लूफी को बचा ही लेता था। जैसे लॉकडाउन आर्क में जब लूफी को वो पकड़ने ही वाला होता है, ड्रैगन आ जाता है। दूसरे बार एलाबास्टा में एस आ जाता है। मरीन फोर्ड में तो साक्षात देवी के दर्शन हो जाते हैं। लेकिन अगर तुम ध्यान से सोचो ना, टाइम स्किप से पहले लोगिया डेविल फ्रूट वालों का अलग ही दबदबा था। एग्जाम्पल के लिए 3 एडमिरल्स ही ले लो। एक आया बर्फ की तरह जमा के चल गया, दूसरा आया भाई सेवनडी में इसने ना फुटबॉल की तरह लतियाना शुरू किया, तीसरा भाई इसका नाम सुनते ही ना हर one piece फैन गाली देता है, because इसने जो काम किया है ना शायद ही और कोई कैरेक्टर किया हो ब्लैक बियर्ड को छोड़ के। बट वैसे इसने व्हाइट बियर्ड का आधा चेहरा उड़ा दिया था, जो कि बहुत बड़ी बात है। और अभी के टाइम पे टाइम स्किप के बाद ये फ्लीट एडमिरल बन चुका है। पर क्या तुमने एक बात गौर किया, टाइम स्किप से पहले लोगिया डेविल फ्रूट यूजर्स का दबदबा था, बट वहीं टाइम स्किप के बाद थोड़ा सा घटा है। बहुत सारे लोगों का मानना है कि टाइम स्किप से पहले हमें हाकी इंट्रोड्यूस नहीं किया गया था, इस वजह से लोगिया डेविल फ्रूट ज्यादा खतरनाक लग रहे थे, और वहीं जब टाइम स्किप के बाद हाकी आने के वजह से इनका दबदबा कम हो गया। मैं एक चीज कहना चाहूंगा, हाकी आकर के फर्क तो पड़ा है, but Logia devil fruit users का पावर नहीं घटा है, because इन दो एडमिरल्स की फाइट ही ले लो भाई, क्या खतरनाक फाइट था। पंक हजार्ड तो तुमको याद ही होगा उसका क्या हाल हुआ था। तो ये कहना कि हाकी आने के बाद लोगिया डेविल फ्रूट यूजर्स का पावर घटा है, मैं नहीं मानता। हाँ वो बात अलग है, लूफी अभी तक जितने भी टाइम स्किप के बाद लोगिया डेविल फ्रूट यूजर से फाइट किया है, उनके खिलाफ वो उनको हराने में कामयाब हुआ है, जैसे कि सीजर क्लाउन, because hockey आने के वजह से वो उन्हें टच कर सकता है तो उसे मार भी सकता है। बट मैं एक और चीज कहना चाहूंगा, ये जो लोगिया डेविल फ्रूट वाले हैं ना, हमें टाइम स्किप से पहले हमें स्ट्रॉन्ग वाले लोगिया डेविल फ्रूट के वर्जन हमें देखने को मिलते थे, लेकिन वहीं अगर हम लोग चल जाए टाइम स्किप के बाद तो हमें यहाँ पर वीक वाले देखने को ज्यादा मिले हैं। प्लस हमें ना लोगिया डेविल फ्रूट, कोई भी लोगिया डेविल फ्रूट उसके हमें जोड़ी के हिसाब से देखने को मिले। नहीं समझ में आया, मैं तुमको बताता हूँ। किजारू का लाइट लाइट फ्रूट वो मिलता किससे? एनरू के गोरो गोरो नोमी से। आकाइनो का मैग्मा मैग्मा फ्रूट, उसका वीक वर्जन कौन सा है? मेरा मेरा नोमी।
एस का जो था और अभी जो सैबो यूज करता है। इसके बाद आते हैं आइस आइस फ्रूट। इसका वीक वर्जन वाला डेविल फ्रूट कौन सा मालूम? Yuki Yuki no Mi, snow snow fruit की मैं बात कर रहा हूँ, मोनेट का। इसके बाद आता है स्मोकर, स्मोक स्मोक फ्रूट, जिसका weak version gas gas fruit, Caesar clown का। वहीं अगर हम लोग चल जाए क्रोकोडाइल की तरफ, सैंड सैंड फ्रूट, इसका भी वीक वर्जन है कारिबो का मड मड फ्रूट। तुमने एक बात गौर किया, हमें ओडा ने अभी तक क्या बताया है भाई? ये जितने भी लोगिया वाले डेविल फ्रूट होते हैं ना, इनका एक स्ट्रॉन्ग वर्जन वाला भी होता है और इनका एक वीक वर्जन वाला भी होता है। बस हमें एक कैरेक्टर का अभी तक नहीं बताया गया है, ब्लैक बियर्ड का यामी यामी नोमी। इसका हमें एक बात तो पता है, ये लोगिया में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डेविल फ्रूट है, बट इसका जोड़ीदार हमें अभी तक नहीं दिखाया गया है। प्लस अगर तुमने ब्लैक बियर्ड के बारे में थोड़ा बहुत रिसर्च किया है, तुम्हें एक बात मालूम पड़ा होगा, ब्लैक बियर्ड का डेविल फ्रूट नॉर्मल लोगिया की तरह नहीं है। उसका डेविल फ्रूट उसे अलग टाइप का पावर प्रोवाइड करता है, जैसे ब्लैक होल क्रिएट करना। इसके अलावा अगर सामने वाले डेविल फ्रूट यूजर को अगर ये टच कर लेना तो भाई उसके लिए सी प्रिजन स्टोन की तरह काम करता है, I mean वो नलीफाई कर देता है। प्लस भाई ये बंदा को तुम टच कर सकते हो बिना हाकी के। हाँ वो बात अलग है, तुम अगर डेविल फ्रूट यूजर हो तो फिर तुम्हारा पावर घट जाएगा। ये बहुत सारी चीजें जो है इसके डेविल फ्रूट में हमें देखने को मिलती है। प्लस एक और बात मैं कहना चाहूंगा, मुझे ऐसा लगता है जो इसने व्हाइट बियर्ड का डेविल फ्रूट चुराया था, मेरे को ऐसा लगता है कि इसने यामी यामी नोमी की वजह से ही चुराने में कामयाब हुआ था। क्या तुमने एक और बात पे ध्यान दिया, वर्ल्ड गवर्नमेंट काइडो को सीरियसली लेती है, लिलिन को तक सीरियसली लेती है, व्हाइट बियर्ड को तो सीरियसली लेती ही थी, पर आज तक कभी भी वो ब्लैक बियर्ड को सीरियसली नहीं लेती है। वैसे अगर हम देखने जाएं तो उसके पास तो वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करने तक का पावर है, बट वो उसे सीरियसली ही नहीं लेती है। उसके पास दो दो स्ट्रॉन्ग डेविल फ्रूट हैं। इसका एक और रीजन हो सकता है, वर्ल्ड गवर्नमेंट के पास पक्का ब्लैक बियर्ड के डेविल फ्रूट का तोड़ होगा। यामी यामी नोमी का जो जोड़ीदार वाला डेविल फ्रूट है, जैसे मैंने बाकियों का नाम लिया, वैसे ही वर्ल्ड गवर्नमेंट के पास भी होगा, और इसी वजह से वो ब्लैक बियर्ड को सीरियसली नहीं लेती है। अब तुम यहाँ पर बोलोगे भाई फिर भी तो ब्लैक बियर्ड का तो स्ट्रॉन्गेस्ट वर्जन है ना, लेकिन वो जो डेविल फ्रूट होगा ना, उस डेविल फ्रूट में भी कुछ अलग टाइप का पावर होगा, जैसे कि ब्लैक बियर्ड के डेविल फ्रूट में अलग टाइप का पावर है। अब ऐसा मेरे को लगता है, पर पता नहीं क्या होगा, वो तो जब फ्यूचर में हमें दिखाया जाएगा तभी मालूम पड़ेगा। और उसका डेविल फ्रूट यूजर कौन होगा उसको जानने के लिए भी मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। खैर जो कुछ भी है, यही था मेरा आज का वीडियो। अगर तुमको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक मारना, साथ ही साथ अगर तुम घूमते घामते इस चैनल पे नए आ गए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तुम्हें नोटिफिकेशन चल जाएगा। प्लस कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना मत भूलना, और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो यार। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।